हेलो दोस्तों, welcome back to our polytechnic chemical guru. In this lecture we are going to learn all about the iron and steel manufacturing process. जी हाँ दोस्तों, आज के इस लेक्चर में हम सभी स्टील की मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस पढ़ेंगे। स्टील की मैन्युफैक्चरिंग वैसे तो चार प्रकार की होती है, लेकिन इस वीडियो के अंतर्गत हम सभी बेसमर कन्वर्टर मेथड के बारे में पढ़ेंगे। बेसमर कन्वर्टर मेथड से कैसे स्टील को मैन्युफैक्चर किया जाता है, इस वीडियो के अंतर्गत हम सभी जानने वाले हैं। तो सबसे पहले स्टील का Introduction देख लेते हैं। कार्बन की प्रतिशत मात्रा के आधार पर जिन लोहों की प्रतिशत मात्रा 2 से कम होती है उन्हें स्टील कहते हैं। तो दोस्तों यहाँ क्या बताया जा रहा है कि कार्बन <clears throat> के आधार पर, ठीक है दोस्तों, कार्बन के परसेंटेज के अकॉर्डिंग हम डिसाइड करते हैं कि स्टील क्या होता है। ठीक, मतलब स्टील कौन से होते हैं, कार्बन के परसेंटेज के बेसिस पर हम देखते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या बता रहा है, जिन लोहे पदार्थों का प्रतिशत 2 से कम होता है उन्हें हम क्या कहते हैं, स्टील कहते हैं। ठीक है दोस्तों, आशा होगी आप सभी को समझ में आया होगा। मूल रूप से स्टील लोहा, जिसे हम क्या कहते हैं, Fe से दर्शाते हैं, एवं कार्बन का मिश्रण होता है। क्या होता है दोस्तों, जो स्टील होता है वो लोहा और कार्बन का मिश्रण होता है। इनमें विभिन्न तत्व अलग अलग गुणों को संवेशित करने के लिए मिलाया जाता है। स्टील में कार्बन आयरन कार्बाइड के रूप में होता है। सामान्यतः स्टील कच्चा लोहा एवं पिटवा लोहा से बनाया जाता है। कच्चा लोहा मतलब पिग आयरन। ठीक है दोस्तों, कच्चे लोहे स्टील का उत्पादन कर सकते हैं। यह फ्लो शीट डायग्राम है स्टील की मैन्युफैक्चरिंग या फिर प्रोडक्शन के लिए। तो आप इसको एक बार अपने कॉपी में ज़रूर से बना लीजिएगा, जो कि आपके एग्ज़ाम में के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपके एग्ज़ाम में पूछता है मैन्युफैक्चरिंग या फिर प्रोडक्शन ऑफ स्टील को बताइए, तो आप इस फ्लो शीट डायग्राम को ज़रूर से बना के आइएगा। अब देख लेते हैं दोस्तों general properties of steel. Steel की जनरल प्रॉपर्टी कौन कौन सी होती है। कार्बन की प्रतिशत मात्रा बढ़ाने पर इस्पात में कठोरता बढ़ जाती है। क्या बताया जा रहा है दोस्तों यहाँ पे, अगर हम कार्बन की जो प्रतिशत मात्रा है, मतलब जो कार्बन की परसेंटेज होती है, अगर उसको हम इस्पात में बढ़ाते हैं, मतलब स्टील में अगर कार्बन की परसेंटेज को इंक्रीज़ करेंगे तो क्या होगी दोस्तों, उसमें Hardness आ जाएगी। ठीक, तथा तान्यता घटती है, मतलब डक्टिलिटी घट जाएगी। डक्टिलिटी क्या होता है दोस्तों, आप सभी को पता होगा, आप material science पढ़ रहे हैं। जिन चीज़ों को हम लोग फोर्स अप्लाई करके एक थिन वायर या फिर सीट में कन्वर्ट करते हैं वो हम डक्टिलिटी कहलाते हैं, वो सब्सटेंस हमारे डक्टिलिटी कहलाते हैं।
ये सब प्रॉपर्टीज़ है material की। जैसे एक प्रॉपर्टी होती है ब्रिटल material. ब्रिटल material कौन कौन से होते हैं जिनमें हम जैसे ही फोर्स अप्लाई करते हैं वो तुरंत टूट जाए। कौन सा हो सकता है? जैसे कि एग्जांपल में आपका ग्लास हो सकता है। तो ये तो बेसिक नॉलेज के लिए मैंने बता दी, यहाँ पे डक्टिलिटी आया था इसलिए मैं आपको ब्रिटल भी बता दिया। दूसरा पॉइंट क्या है, इसका घनत्व 7.8 ग्राम्स पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। सामान्यतः इस्पात में इलास्टिसिटी का गुण होता है। मतलब क्या होता है, अगर स्टील है तो उसमें क्या होती है, इलास्टिसिटी पाई जाती है। इलास्टिसिटी मतलब लचीलापन। Method of production of steel, steel को कैसे बनाया जाता है? तो एक होता है बेसमर कन्वर्टर विधि, दूसरी होती है खुली भट्टी, तीसरी होती है एलडी विधि और चौथी होती है विद्युत भट्टी विधि। ठीक है दोस्तों, अब आता है बेसमर कन्वर्टर विधि। तो इस वीडियो में मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि बेसमर कन्वर्टर विधि से सीखेंगे स्टील को मैन्युफैक्चरिंग करने का तरीका। यह एक अंडाकार कंटेनर होता है। क्या होता है दोस्तों, बेसमर कन्वर्टर मेथड में एक अंडाकार का कंटेनर होता है जिसे अक्ष के सापेक्ष तिरछा किया जा सकता है। क्या कर सकते हैं दोस्तों, इसके अक्ष के सापेक्ष इसको तिरछा कर सकते हैं। इसकी बाहरी सतह स्टील का खोल मतलब कवर का बना होता है। इसकी जो एक्सटर्नल साइड होती है वो किससे बनी होती है, स्टील की बनी होती है, जिसमें अग्निशील ईटा का अस्तर लगा होता है। ठीक है दोस्तों, इसमें क्या होता है, अग्निशील ईटा का अस्तर लगा होता है। इसका कहने का मतलब क्या हो रहा है दोस्तों, मैं आप सभी को समझा दूं। इसमें क्या होता है, हीट रेजिस्टेंस ईंटों का यूज़ करते हैं। हीट रेजिस्ट का किस लिए करते हैं, क्योंकि दोस्तों जो फर्नेस वगैरह होती है, भट्टी वगैरह होती है, उसमें बहुत ही ज़्यादा हाई टेम्परेचर होता है जो कि ईंटों को भी गलाने की कैपेसिटी रखता है। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पे ऐसी ईंट का उपयोग करते हैं जो कि हीट को एब्जॉर्ब कर ले। ठीक है दोस्तों, ऐसी ब्रिक का यूज़ करेंगे जो कि क्या करे, हीट को एब्जॉर्ब कर ले, उष्मा को अवशोषित कर ले। कन्वर्टर के निचले हिस्से में वायु का झोंका प्रवाहित करने के लिए ट्यूबर लगा होता है। क्या लगा होता है दोस्तों, कन्वर्टर के बॉटम साइड में जो वायु होती है, एयर होता है, उसको एंटर कराने के लिए ट्यूबर लगा होता है। ये दोस्तों आप सभी का ये फर्नेस दिया गया है, बेसमर मेथड। ठीक है दोस्तों, बेसमर मेथड के लिए ये जो भी इक्विपमेंट यूज़ होता है वो दिया गया है। अब आगे पढ़ लेते हैं। बेसमर कन्वर्टर को तिरछा करके पिघला हुआ कच्चा लोहा, ठीक है दोस्तों, जो पिग आयरन है कन्वर्टर में डालकर कन्वर्टर सीधा कर देते हैं। सीधा करने के बाद नीचे से इसमें वायु प्रवाहित करते हैं। वायु प्रवाहित करते ही इसमें क्या होता है दोस्तों, जो हमारी अशुद्धियाँ होती हैं वो निकल के आती हैं और जो अशुद्धियाँ होती हैं वो स्लैग के फॉर्म में होती हैं। इसमें आवश्यकता अनुसार कार्बन मिला देते हैं। कार्बन मिलाने के बाद पिघले इस्पात को कन्वर्टर को तिरछा करके बाहर निकाल लेते हैं। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले क्या करें, जो बेसमर कन्वर्टर है उसको तिरछा करते हैं। उसके बाद क्या करते हैं दोस्तों, इसमें पिग आयरन को डाल देते हैं, कच्चे लोहे को। उसके बाद इसको सीधा कर देते हैं। सीधा करने के बाद नीचे से इसमें एयर को इंटर कराया जाता है। जैसे ही एयर को इंटर कराते हैं, इसमें हमारी जो अशुद्धियाँ होती हैं वो बाहर निकल के आती हैं। इसमें अशुद्धियाँ हमारे स्लैग के फॉर्म में होती हैं। उसके बाद क्या करते हैं, इसमें इसकी आवश्यकता अनुसार हम कार्बन को मिला देते हैं। कार्बन के मिलाने के बाद ही इसमें फिर से हम नीचे से एयर को इंटर कराते हैं। जैसे इंटर होती है एयर, वैसे ही हमारा पिघला हुआ इस्पात कन्वर्टर को सीधा करके प्राप्त कर लेते हैं। आशा होगा दोस्तों आप सभी को ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर लेक्चर पसंद आता है तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। और दोस्तों मैं आप सभी को एक बात बताना चाहूँगा कि आपके अपने यूट्यूब चैनल पे mass transfer operation, RES, CRE, PPU और आपका जो पेट्रोलियम रिफाइनिंग सब्जेक्ट है एंड अदर सब्जेक्ट जो कि आप सभी को फिफ्थ सेमेस्टर में पढ़ाए जाते हैं, उनके हिंदी और इंग्लिश में दोनों में नोट्स प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, जो कि पेड नोट्स हैं। अगर आपको चाहिए तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया गया है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।